अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, हमने संतवाणी के पहले हिस्से में देखे थे संत एकनाथ महाराज जो जनार्दन महाराज के बारे में बताते हैं। एक उस्ताद और जो है एक शागिर्द में जो है एक माँ और बेटे, माँ और औलाद के जैसी बेइंतहा मोहब्बत होती है। तो इसके दूसरे हिस्से में क्या दिया हुआ है, तो हम इसके भावार्थ में देखेंगे पहले। तो देखो क्या लिखते हैं यहाँ पर, देव आणि भक्त यांची एकरूपता पटवून देताना संत श्री निळोबा महाराज म्हणतात की कापूर सुगंधाला सोडत नाही, रवी किरण तेजाला प्रकाशाला सोडत नाही, ते एकमेकांमुळे शोभून दिसतात। तसेच त्याचप्रमाणे साखर गोडीला सोडत नाही, चंदन सुगंधाला सोडत नाही, नभ अवकाशातच समाविष्ट असतात। त्याचप्रमाणे देव आणि भक्त यांचे नाते अटूट असते, ते सदैव परस्परांच्या सानिध्यात राहतात आणि परस्परांचे मोठेपण वाढवतात। तो देखो हमने भावार्थ में पढ़े, इसके तारुफ में और इसकी जानकारी पर अब हम नज़र डालेंगे। तो देखो श्री संत निळोबा महाराज ये जो है संत तुकाराम महाराज के शिष्य यानी शागिर्द है। तो वो जो है इस अभंग में क्या लिखते हैं, तो देखो हम शुरुआत करते हैं। तो इसमें पहले दो लाइन के अंदर क्या समझाया हुआ है, ध्यान देंगे। आमोदन सोडी कपूर किंवा प्रभतेचे रवि कर, यानी मानो जिस तरीके से काफूर जो है से खुशबू अलग नहीं होती, जब तक के खुशबू काफूर में रहती है जब तक के जो है काफूर दिखाई देता है, फिर वो हवा में जो है क्या होता ख़त्म हो जाता है जब तक के खुशबू आती रहती। वैसे ही सूरज और जो है उसकी किरणों में जो ताल्लुक़ है वो एक दूसरे से ही खूबसूरती उसके अंदर दिखाई देती है, यानी जो रोशनी और सूरज दोनों कभी अलग नहीं हो सकते। तो ये होगा पहले दो लाइन का मतलब। अब हम तीसरी और चौथी लाइन का मतलब, तैसीच देव आणि भक्त एरे एरी विराजिती विराजित, यानी मानो जिस तरीके से काफूर खुशबू को नहीं छोड़ता, सूरज रोशनी को नहीं छोड़ता, उसी तरीके से जो है भक्त और देव यानी पालनहार और बंदा, खुदा और बंदे का ताल्लुक जो वैसे ही होता है कि जो है चाहे जो है बंदा अगर अपने खुदा को भूल जाए लेकिन खुदा अपने बंदे को कभी नहीं भूलता। यानी मानो जो है खुदा को अपने अपने बंदे से बेइंतहा मोहब्बत होती है। उसी तरीके से आगे, जेवी साखरतेचे साखरे ते गोडी चंदन सौरभ्या न सोडी। यानी मानो कभी शक्कर से मिठास निकलते हुए देखेंगे हमने? कभी नहीं। यानी जहाँ मिठास है वही शक्कर है। तो मानो उसी तरीके से जो है खुदा और बंदे का ताल्लुक है, वैसे ही जहाँ बंदा है वहाँ खुदा होता ही खुदा हर जगह मौजूद है। फिर आखिर में नीड़ा मने अवकाश नभ दोन्ही एकच ते स्वयंभ। यानी मानो यहाँ पर क्या कहा गया है कि जो है यहाँ पर तखल्लुस लिया गया, संत संत श्री निळोबा महाराज जो है अपना तखल्लुस लिखते हैं कि नीड़ा माने अवकाश नभ, यानी मानो आसमान को कभी बादल छोड़ते नहीं और वो दोनों जो है एक दूसरे से जुदा नहीं रह सकते, चाहे वो कितनी भी दूरी पर हो, लेकिन वो एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते। उसी तरीके से खुदा और बंदे का ताल्लुक़ होता है जो कभी एक दूसरे से दूर नहीं जा सकते। तो प्यारे बच्चों, इसी तरीके से संतवाणी का अ और ब, अ और आ वाला भाग अपना यहाँ पर पूरा हो जाता है और स्वाध्याय जो है नीचे आपको पीडीएफ।